Hello everyone, welcome to designer element by Madhu. तो आपने थंबनेल में देख ही लिया होगा कि कैसा ब्लाउज़ होने वाला है। ये सिंपल फोर Dart Blouse है विदाउट बेल्ट भी। ये काफ़ी अच्छी फिटिंग देगा आपको, बहुत ही बढ़िया बनने वाला है। जैसा मेजरमेंट्स मैं बता रही हूँ उस तरीके से अगर आप करोगे तो वीडियो को बिना स्किप के एंड तक ज़रूर देखना, परफेक्ट फिटिंग की गारंटी है। और यहाँ स्क्रीन पे आपको सारे मेजरमेंट्स दिख रहे होंगे तो आपको ये सारे मेजरमेंट्स चाहिए। एंड यहाँ पे मैंने फैब्रिक, जो मेन फैब्रिक यूज़ किया है ब्लाउज़ के लिए, मुझे लगा है 75 सेंटीमीटर्स का एंड उसी हिसाब से मैंने लाइलन भी ले लिया है। तो यहाँ पे अगर आपके ब्लाउज़ के लिए अस्तर का ज़रूरत नहीं है तो आप ये वाला स्टेप जो है सिंपली स्किप कर सकते हो, लेकिन मेरा जो फैब्रिक है वो तो हल्का सा पतला है तो मैं लाइलन भी लगा रही हूँ। अब मैंने वन फोल्ड में फोल्ड करके नीचे की तरफ एक लाइन ड्रॉ कर लिया। अब वहाँ से जो है हमने ब्लाउज़ का लेंथ मार्क करना है। थर्टीन इंच ब्लाउज़ का लेंथ है तो वन इंच एक्स्ट्रा मैंने लिया है सीम अलाउंस के लिए, तो फोर्टीन इंच टोटल मैंने मार्क कर लिया। अब हमारा शोल्डर है थर्टीन इंच, उसका आधा होता है सिक्स पॉइंट फाइव इंच, तो हमें हाफ इंच एक्स्ट्रा लेके सेवन इंच मार्क करना होता है। लेकिन क्योंकि मैं यहाँ पे स्लीवलेस बना रही हूँ तो मैं यहाँ पे हाफ इंच और कम कर दूँगी, जिससे कि काफ़ी अच्छी फिटिंग आती है यहाँ पे शोल्डर के यहाँ। और यहाँ से आपको डिसाइड करना है कि आपका जो बेल्ट है ब्लाउज़ का जो स्लीव शोल्डर के पास कितना होगा। तो मैंने यहाँ पे मार्क किया है टू पॉइंट टू फाइव इंच। ये आप अपने हिसाब से बड़ा भी कर सकते हो और छोटा भी कर सकते हो। तो इसमें बेल्ट भी आएगा और सीम अलाउंस भी इसी में है टू पॉइंट टू फाइव इंच में। अब जो ब्लाउज़ की लेंथ है नेक की वो है थ्री पॉइंट फाइव इंच, तो यहाँ पे हम मार्क करेंगे। स्टिच होने के बाद ये फोर इंच हो जाएगा डेफिनेटली, एंड इसे इस तरीके से ड्रॉ कर लेंगे। अब ऊपर वाले पार्ट से हमें जो है आर्म होल का लाइन ड्रॉ करना है, तो हम मार्क करेंगे सिक्स पॉइंट फाइव इंच पे। इस तरीके से मार्क करके इस लाइन को भी ड्रॉ कर लेंगे। अब यहाँ से भी सिक्स पॉइंट फाइव इंच पे ही हम मार्क करेंगे और इन दोनों लाइंस को भी जॉइन कर लेंगे इस तरीके से। तो हमारा बस मेजरमेंट है thirty five inch plus two inch मैंने लूजिंग ऐड किया है, thirty seven inch divided by four होता है नाइन पॉइंट टू फाइव inch. तो यहाँ पे मार्क करेंगे नाइन पॉइंट टू फाइव inch और डेढ़ इंच एक्स्ट्रा लेंगे हम सीम अलाउंस के लिए। अब यहाँ पे हम आर्म होल राउंड को मार्क कर लेंगे इस तरीके से। वेस्ट है हमारा ट्वेंटी नाइन इंच, तो हम ट्वेंटी नाइन इंच को ही डिवाइड करेंगे फोर से एंड मार्क करेंगे। सेवन पॉइंट टू फाइव इंच आ रहा है तो सेवन पॉइंट टू फाइव इंच में हम और वन इंच एक्स्ट्रा लेंगे क्योंकि हमें डार्ट देना है। एंड वेस्ट पे कोई भी लूजिंग ऐड नहीं करनी होती है क्योंकि ये फिक्स फिटिंग रहती है ब्लाउज़ के वेस्ट की, तो हमें लूजिंग ऐड नहीं करना कोई। और यहाँ पे ये दोनों लाइंस को हम इस तरीके से जॉइन करके ड्रॉ कर लेंगे। अब यहाँ पे जो है मैं डार्ट को मार्क करूँगी, तो डार्ट फोल्डेड साइड से हमारा आएगा point sorry three point five inch का, एंड यहाँ ऊपर की तरफ भी थ्री पॉइंट फाइव इंच तक हम मार्क करेंगे। एंड जैसा कि मैं अपने पिछले वीडियोस में भी दिखाया है कि हम मार्किंग व्हील का यूज़ करके मार्क्स को, डार्ट्स को लगा देते हैं, तो आप उसका यूज़ ज़रूर करें एंड मार्क्स को दूसरी तरफ आ जाने का मार्किंग कर ले। एंड यहाँ पे मैंने शोल्डर डाउन करना भूल गई थी हाफ इंच, तो वो मैं यहाँ पे कर दे रही हूँ। आप जब ड्रॉ कर रहे हो तभी आप कर सकते हो। शोल्डर डाउन करने के बाद हम इसे कट करके निकाल देंगे। यहाँ पे मैंने हाफ इंच शोल्डर डाउन किया है। फ्रंट कट करना है तो सेम उसी तरीके से एक और बार फैब्रिक को फोल्ड कर लिया है सिंगल फोल्ड में। अब जो हमारा बैक पार्ट है उसे हम फोल्डेड साइड या फिर ओपन साइड पे भी आप रख सकते हो, इस तरीके से रख लेंगे। एंड थोड़ा सा हाफ इंच के करीब हम एक्स्ट्रा इस तरफ छोड़ते हुए रखेंगे हुक एंड आई की पट्टी के लिए। तो अब इस तरीके से जो आर्म राउंड है वो हम ड्रॉ कर लेंगे चौक से एंड ऊपर का जो शोल्डर लाइन है वो भी हम ड्रॉ कर लेंगे। अब यहाँ नीचे से हमें डेढ़ इंच एक्स्ट्रा फैब्रिक लेना है तो डेढ़ इंच पे मैं मार्क कर रही हूँ एंड साइड से भी डेढ़ इंच हम एक्स्ट्रा करके लेंगे। जब हमारा ब्लाउज़ जो है डार्ट्स लग जाएंगे उसके बाद हम इसको एक्स्ट्रा जो भी बच जाएगा उसे हम ट्रिम कर सकते हैं। तो आप आगे आगे देखिए ब्लाउज़ कैसे बनता है। तो सिर्फ डेढ़ इंच नीचे की तरफ एंड डेढ़ इंच साइड्स की तरफ हमें एक्स्ट्रा लेना है एंड बाकी पूरा सेम रहेगा। इस तरीके से कट कर लेंगे एंड फ्रंट में हुक एंड आई एक्स्ट्रा रहेगा। तो अब इसे भी मैं कट करके निकाल लेती हूँ। पे हमारा बैक पार्ट का काम ख़त्म होता है तो मैंने हटा दिया। अब यहाँ पे हम मार्क करेंगे शोल्डर लाइन से बस्ट पॉइंट के। तो बस्ट पॉइंट अलग-अलग हो सकता है हर एक इंसान का हाइट के हिसाब से। मैंने यहाँ पे 9.5 इंच आ रहा है तो मैंने 10 इंच पे मार्क किया है, ऑब्वियसली शोल्डर के हाफ इंच सीम अलाउंस के लिए, और उस लाइन को इस तरीके से लंबा खींच लिया है। अब यहाँ पे हम ब्लाउज़ की जो लेंथ है एक्चुअल वो भी मार्क कर लेंगे, यानी कि सीम अलाउंस के साथ ही 14 इंच, और उस लाइन को भी इस तरीके से मार्क ड्रॉ कर लेंगे। तो यहाँ पे हुक एंड आई वाला जो एक्स्ट्रा हमने रखा है वो मैं मार्क कर रही हूँ ताकि कोई कंफ्यूजन ना हो। इसके बाद अब हमारा जो बस्ट मेज़रमेंट है 35 इंच, उसे हमें 12 से डिवाइड करना है, यानी बस्ट का बारहवां हिस्सा, यानी कि मेरा यहाँ पे आ रहा है 2.9 इंच, तो मैंने लगभग 3 इंच पे मार्क कर दिया है। एक पॉइंट इधर उधर हो सकता है। और उसके बाद इस मार्किंग के दोनों साइड से ही हमारा जो डार्ट है वो आएगा, और डार्ट का जो मेज़रमेंट है वो है 2.5 इंच दोनों तरफ का मिला के। अब यहाँ से ऊपर की तरफ हम फिर से 3 इंच पे मार्क करेंगे। एक्चुअली 2.5 इंच का डार्ट आएगा, लेकिन हाफ इंच नीचे सीम अलाउंस चला जाएगा ना, तो इसलिए हमें 3 इंच पे मार्क करना है। तो अब इस लाइन को इस तरीके से ड्रॉ कर लेंगे हम, और यहाँ से भी हमें चेक कर लेना है, 3 इंच पे मार्क करना है। और आप देख सकते हो हुक एंड आई की जो लाइन है उसे छोड़ते हुए ही मैं मार्किंग्स कर रही हूँ। अब ये जो हमारा बस्ट पॉइंट वाला लाइन है ना, वहाँ से इस तरीके से इसे रखेंगे थोड़ा सा टेढ़ा करके, एंड डेढ़ इंच पे एक पॉइंट हम बनाएंगे, यानी कि जो दोनों डार्ट है उसके बीच का गैप डेढ़ इंच होगा, और ये इस तरीके से आएगा।
अब यहाँ आर्म होल की तरफ से इंची टेप को इस तरीके से रखेंगे और यहाँ पे दोनों डाट के बीच में आपका दो इंच से लेकर डेढ़ इंच के बीच में गैप आ सकता है। अगर हैवी बस्ट वाले हैं तो डेढ़ इंच का गैप दे, और अगर थोड़े से स्किनी पीपल है, थोड़ा सा साइज़ छोटा है बस्ट का, तो आप दो इंच दे सकते हो। एंड इसको भी इस तरीके से ड्रॉ कर लेंगे। यहाँ पे जो बैक पोर्शन है उसे मैंने फिर से एक बार रख के जो साइड का जो पार्ट है उसको मैंने मार्क कर लिया है। एक्चुअली ये आप स्टार्टिंग में भी कर सकते हो, लेकिन करते करते वीडियो बनाते बनाते ना कई बार मैं कुछ चीज़ें भूल जाती हूँ। इस नीचे वाले डार्ट से मैं सीधा सीधे यहाँ पे टू इंच पे एक मार्क करूँगी। नीचे वाला डार्ट ही हमारा सबसे मेन होता है और उसी के हिसाब से बाकी डार्ट्स बनते हैं। अब इंची टेप को हल्का सा टेढ़ा करके रखा है और मैंने इस तरीके से उसे जो साइड फिटिंग है वहाँ तक मैंने जॉइन कर लिया। यहाँ साइड पे मार्क किया है ना डार्ट, उसके दोनों तरफ यानी कि half inch half inch dart का मेज़रमेंट आएगा, यानी टोटल वन इंच। और ये वाला जो फ्रंट वाला है वो हाफ इंच का मेज़रमेंट आएगा पूरा मिला के। और जो आर्म होल है वहाँ पे आप आ, दोनों तरफ मिला के हाफ इंच से लेके वन इंच का आप डार्ट दे सकते हो, जैसे आपकी फिटिंग अच्छी होती है। तो आपको ट्राई तो करना पड़ेगा एक बारी। एंड इसके बाद यहाँ पे मैं सारी चीज़ें मार्क कर लूँगी। एंड जैसा कि मैं बताती हूँ आपको, मार्किंग व्हील से आप कर लोगे ना तो आपके पीछे साइड में भी आपका जो डार्ट है वो अच्छे से आ जाएगा मेज़रमेंट। और ये वाला जो चीज़ है ये नीचे तक कर लेना है, ये मैं ड्रॉ कर दे रही हूँ। ऊपर में भी शेप आएगा और नीचे में भी, वो आपको थोड़ी देर में दिख जाएगा, इस तरीके से आएगा। एंड यहाँ पे जो है दोनों पार्ट्स को मैं अब अलग अलग कर लूँगी। जैसे जिस डार्ट पे जैसी मार्किंग हम कर रहे हैं ना, सिलाई भी उसी तरीके से लगेगी। जैसे कि नीचे वाला डार्ट स्ट्रेट आएगा, फिर ऊपर को तरफ जो है ट्रायंगल करके आएगा। मेन फैब्रिक मैंने यहाँ पे दो तय में लगा लिया है। अब जो मेरा फैब्रिक है इस पर काफ़ी अच्छा स्ट्राइप्स वाला प्रिंट है, तो मैंने इसीलिए सोचा बैक पे जो है थोड़ा सा डिज़ाइनर लुक देते हैं। मैं यहाँ पे जो रॉन्ग साइड है वो मार्क कर रही हूँ ताकि कंफ्यूजन ना हो ऑब्वियसली। अब जो हमारा बैक साइड है ना उसको हम इस तरीके से रखेंगे ताकि जो स्ट्राइप्स है वो एकदम अंदर की तरफ आते हुए डिज़ाइन दिखे। तो ब्लाउज़ बहुत ज़्यादा सुंदर बना था एक्चुअली में, मैं इतनी तारीफ़ कर रही हूँ ना क्योंकि मुझे सच्ची में बहुत अच्छा लगा। अब आगे की तरफ क्योंकि ये स्ट्राइप्स में होगा तो हमें बीच में जॉइन देना है, तो जो हमारा अस्तर है ना उससे हम हाफ इंच एक्स्ट्रा इस तरीके से कट करेंगे। फ्रंट जैसा है उसे हम उसी तरीके से कट कर लेंगे। यहाँ पे मैंने सीधी स्ट्राइप्स ही ली हैं। फाइनली कटिंग हो गया है तो अब हम Stitching कर लेते हैं। बैक पार्ट के मेन फैब्रिक पे जो हमने हाफ इंच एक्स्ट्रा रखा था उसे हम पहले स्टिच करके जॉइन कर लेंगे दोनों पीसेस को। उसके बाद जो है इसे हम ओपन करेंगे और ऊपर से एक टॉप स्टिच लगा देंगे।
अब जो रॉन्ग साइड है उसके ऊपर हम अस्तर इस तरीके से रखेंगे और साइड साइड से स्टिच लगा के दोनों को ज्वाइन कर लेंगे। सेम जो फ्रंट पीसेज हैं उनके भी दोनों साइड्स को हम रेडी कर लेंगे ज्वाइन करके। फ्रंट और बैक नेक दोनों को ही हम कट कर लेंगे और फ्रंट नेक का मैंने डेप्थ दिया है फोर इंच। अब जो भी डार्ट्स हमने मार्क किए हैं उन्हें मैं इस तरीके से, डार्ट्स को तो ऑब्वियसली हमें फोल्ड करना होता है ना, फोल्ड करके जैसे जैसे मार्किंग किया है वैसे ही मैं स्टिच करती जा रही हूँ। ये सबसे पहले हम नीचे वाला जो डार्ट है मेन डार्ट उसे करेंगे। उसके बाद जो फ्रंट हुक एंड आई की तरफ आता है ना वो वाला डार्ट हम स्टिच करेंगे। उसके बाद शोल्डर वाला एंड then last में जो साइड फिटिंग की तरफ जो डार्ट आता है वो हम स्टिच कर लेंगे। डार्ट्स को एक ऑर्डर में स्टिच करना बहुत ज़रूरी होता है, फैब्रिक इधर उधर नहीं होता। आप Beginner हो तो मैं आपको बता दूं कि ओपन साइड से डार्ट जो है बड़ा होता है, स्टार्ट होता है स्टिच होना और यूं आते आते जो है वो एकदम नैरो हो जाता है और यही होती है डार्ट की खूबसूरती। अब इसके बाद आप यहाँ देख सकते हो हुक एंड आई का जो फ्रंट साइड होता है ना वहाँ पे हल्का सा ये ज़्यादा होने लगता है डार्ट स्टिच होने के बाद, तो आपको ऊपर की तरफ हल्की फुल्की ट्रिमिंग करनी पड़ेगी, वरना जब आप हुक्स लगाओगे ना तो वो काफ़ी लूज़ हो जाएगा एंड फिटिंग नहीं आएगी। इसी तरीके से दूसरे साइड के डार्ट्स को भी हम रेडी कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पे हमें हुक एंड आई की पट्टी लगानी है। हुक एंड आई की पट्टी बनाने के लिए हमें दो स्ट्रिप्स कट करने हैं फैब्रिक के, एक है डेढ़ इंच चौड़ाई वाला और एक है दो इंच चौड़ाई वाला, और लंबाई जितनी ब्लाउज़ की है फ्रंट की उतनी होगी। तो जो फैब्रिक पट्टी अंदर को घूम जाती है उस पट्टी को हम ब्लाउज़ पे राइट साइड से लगाएंगे, सीधे साइड ऊपर से इस तरीके से स्टिच करते हुए जाएंगे, जितना हमने मार्जिन छोड़ा था Stitching का जब हम ड्राफ्टिंग कर रहे थे उतना। इस तरीके से कर लेने के बाद जो भी एक्स्ट्रा है वो हम कट करके हटा देंगे। Then इसको फोल्ड कर लेंगे। फोल्ड करके ऊपर से जो है ये साइड से यहाँ पे जैसे दिखा रही हूँ वहाँ पे एक टॉप स्टिच लगा लेंगे तो फिनिशिंग अच्छी आती है। ये एक स्टेप ज़रूरी है, करना होता है। उसके बाद इस पूरे ही फैब्रिक को हम अंदर की तरफ यूँ फोल्ड करके यहाँ पे आप चाहो तो तुरपाई भी कर सकते हो, हाथ से हेमिंग कर सकते हो, या फिर मैं मशीन का ही स्टिच लगा लेती हूँ, काम इजी हो जाता है। तो ये वाला हमारा हो गया। जो हमारा लेफ़्ट साइड है उस वाले पार्ट का जो पट्टी है वो हम नीचे से लगाएंगे, यानी रॉन्ग साइड से इस तरीके से लगाएंगे। फिर उसे हमें फ्रंट साइड की ओर घुमाना है। जो हमने पहले पट्टी बनाई थी यानी कि राइट साइड में जो अंदर की तरफ चला गया था उस पर हमारी आती है हुक्स, और ये जो बाहर की तरफ रहता है इस तरीके से जैसे आप देख रहे हो यहाँ पे इस तरीके से फोल्ड करके स्टिच लगाएंगे तो इस पट्टी पे हमारी आइज़ होती है ब्लाउज़ की, जिसमें हम हुक को फंसा के पहनते हैं। तो इसको भी और एक लाइन हम बना लेंगे और दोनों Stitching के बीच में है हमारी हुक्स जो है, सॉरी आइज़ जो है धागे से वो बनती है।
तो जब हमने फ्रंट पार्ट कट किया था तब हमने आर्म होल का जो राउंड होता है फ्रंट का वो कट नहीं किया, क्योंकि डार्ट के बाद ये ऑटोमेटिकली थोड़ा सा अंदर हो जाता है। अगर आपको लगता है कि अभी भी उतना अंदर नहीं हुआ है डार्ट, मतलब जो आर्म होल है, तो उसके बाद आप थोड़ा सा ट्रिम कर सकते हो अभी इस वक्त पे, वरना मैंने इसीलिए नहीं करा था क्योंकि मेरा देख सकते हो आप ऑलरेडी आ चुका है। अब दोनों के राइट साइड को, फ्रंट और बैक के राइट साइड को मिलाते हुए इस तरीके से रखेंगे and half inch seam allowance देते हुए शोल्डर पे जॉइन लगा लेंगे। दोनों शोल्डर्स हम जॉइन कर लेंगे। यहाँ पे मैंने एक बियास की पट्टी ले ली है गले की पाइपिंग के लिए। मैंने पहले भी अपने एक दो वीडियोस में दिखाया है, बट क्योंकि ये वीडियो Beginner फ्रेंडली है और बिल्कुल डिटेल में है तो मैं यहाँ पे फिर से दिखा रही हूँ। थ्रेड को हम बियास टेप की अंदर रखेंगे कपड़े के और इस तरीके से एकदम अच्छे से नाखून से आपको दबाते हुए स्टिच लगाना है, कॉर्नर कॉर्नर से एकदम धागे के पास से। वक्त दोनों ही साइड से हमें थोड़ा थोड़ा एक्स्ट्रा फैब्रिक छोड़ देना है यूँ। अब इसको जो है हम इस तरीके से फोल्ड करके, अगर आप Beginner हो ना तो आप पहले एक बारी इस तरीके से फोल्ड करके ऊपर से एक सिलाई लगा लो। अगर आप कर सकते हो तो पूरा एक ही बार में आप फोल्ड करके स्टिच कर सकते हो, लेकिन अगर आपको थोड़ी सी प्रॉब्लम होती है, ये जो लाइन होती है ना, ये पतली सी पट्टी जैसी बनती है ना, तो देखने में भी अच्छा लगता है ना, तो इसलिए पहले इस तरीके से आप फोल्ड करके एक बारी एक टॉप स्टिच लगा लो, उसके बाद जो भी एक्स्ट्रा है उसे ट्रिम कर लो। अब इस पट्टी को पूरा ही अंदर की तरफ ही हम फोल्ड करेंगे और एक स्टिच लगा लेंगे। तो फ्रेंड्स, वीडियो बहुत डिटेल में होने के कारण थोड़ी सी लंबी है, तो अगर आप अभी तक वीडियो देख रहे हो और आपको मेरा तरीका पसंद आ रहा है बताने का, तो प्लीज़ फटाफट से लाइक और सब्सक्राइब कर लो चैनल को। एंड यहाँ पे बैक हमारा स्टिच होने के बाद थर्टीन आएगा, लेकिन फ्रंट पे हमें हाफ इंच और कम चाहिए क्योंकि बहुत ज़्यादा लंबा आगे में उतना अच्छा नहीं लगता और थोड़ा सा बुरा लगता है। तो आप यहाँ पे मैंने जो है थर्टीन इंच पे मार्क कर लिया। देखिए आप देख सकते हो शोल्डर पे मैंने एग्जैक्टली रखा है जहाँ पे स्टिच है, वहाँ से मैंने थर्टीन इंच पे एक मार्क किया है। जैसा कि हमने अपने बस्ट मेज़रमेंट के अकॉर्डिंग यहाँ पे पफ तो बना लिया डार्ट्स दे के, लेकिन हमने वहाँ पे चेस्ट का भी मेज़रमेंट रखा था जो कि था थर्टी टू इंच। तो chest thirty two inch plus two inch हमें लूजिंग देना है, यानी कि थर्टी फोर इंच, क्योंकि अब हमें आर्म होल राउंड पे उसका एग्जैक्ट मेज़रमेंट देना होगा, वरना फिटिंग गड़बड़ हो जाएगी। तो प्लस सीम लूजिंग ऐड करने के बाद थर्टी फोर इंच होता है, उसे हम डिवाइड करेंगे अगर फोर से तो हमारा आता है एट पॉइंट फाइव इंच। और आप देख सकते हो मैंने एकदम जो पट्टी है वहाँ से एग्जैक्ट रखा है, इस तरीके से एट पॉइंट फाइव इंच में मार्क किया है। Then यहाँ पे डेढ़ इंच हम सीम अलाउंस का मार्क करेंगे तो आप देख सकते हो हाफ इंच से भी ज़्यादा फैब्रिक जो है यहाँ पे आ गया है, तो उसे आपको ट्रिम करना है। अगर आप ये स्टेप नहीं भी करते हो तो बाद में आप Stitching लगा सिलाई लगा सकते हो, लेकिन आप अपने किसी क्लाइंट का अगर बना रहे हो तो आपको कोशिश करना है कि फर्स्ट अटेम्प्ट में ही आपका जो फिटिंग है उसका बढ़िया हो जाए। लेकिन ये चीज़ हमें बैक में नहीं करनी है, हमें सिर्फ फ्रंट के दोनों साइड्स पे करना है। हमें वेस्ट का भी मेज़रमेंट एक बार ही चेक कर लेना है। तो वेस्ट का मेज़रमेंट आप फ्रंट और बैक दोनों में ही चेक कर लोगे। इस तरीके से 7.5 इंच है ना, तो यहाँ पे एक मार्क कर रही हूँ। उसके बाद जो है यहाँ से डेढ़ इंच सीम अलाउंस हमारा मार्क कर लेंगे हम, एंड जो भी एक्स्ट्रा फैब्रिक आ रहा है उसे हम कट करके निकाल देंगे। यहाँ पे देखिए फ्रंट और बैक दोनों को मिला के मैं एक बार ही चेक कर ले रही हूँ कितना परफेक्टली ये दोनों मैच हो रहे हैं, तो सिलाई में कोई गड़बड़ नहीं होगी। बस जब आप ये फ्रंट का दूसरा साइड जब आप स्टिच कर, कट करोगे ना, तो आपको जहाँ पे हम आई की पट्टी लगाएंगे ना, तो वहाँ से आपको मेज़रमेंट लेने हैं, ठीक है। तो आप दोनों के, दोनों साइड को ही उस तरीके से जो भी एक्स्ट्रा है उसको ट्रिम करने के बाद ये वाला जो फ्रंट पोर्शन है इसे हमें इस तरीके से करना है। देखिए थोड़ा सा टेढ़ा करके हाफ इंच के करीब ये मैंने ट्रिम कर दिया दोनों साइड में ही, यानी कि राइट साइड वाला और लेफ्ट साइड वाला दोनों में ही हमें ये चीज़ कर लेनी है। फ्रेंड्स यहाँ पे मैंने दो लंबी सी स्ट्रिप्स ले ली हैं, तकरीबन 20 इंच की होगी और थोड़ा कम ज़्यादा हो सकता है जितनी आपको फ्रिल चाहिए। एक्चुअली ये मैंने लास्ट मोमेंट पे सोचा था कि मैं ये डिज़ाइन दूंगी क्योंकि सिर्फ स्लीवलेस अच्छा नहीं लग रहा था, तो उसको मैंने इस तरीके से रख के छोटी-छोटी जो प्लेट्स है वो बना ली है, दो स्ट्रिप्स बनाई हैं दोनों तरफ के लिए। तो ये आपकी मर्ज़ी है, आप लगा भी सकते हो और स्किप भी कर सकते हो, लेकिन बहुत ही क्यूट बनता है ये वाला डिज़ाइन। एक साइड हमें हेमिंग करना है, स्टिच करना है और एक साइड हमें प्लेट्स बैठानी है। और यहाँ शोल्डर के पास से जहाँ से आपको फ्रिल देना है वहाँ पे मैंने एक मार्किंग करा है, आप थोड़ा ऊपर नीचे ऑब्वियसली कर सकते हो। तो वहाँ पे फ्रिल को जैसे मैं दिखा रही हूँ ना, हल्का सा मैंने अंदर की तरफ फोल्ड करके दिया है। देखिए ये कैप स्लीव्स की तरह आता है ये डिज़ाइन। तो इस तरीके से रख के मैं यहाँ पे स्टिच लगा रही हूँ। अब इस पूरे ही फ्रिल को जो है इसी तरीके से हम अपने आर्म होल राउंड से अटैच कर लेंगे। अब एंड पर आते वक्त भी हम इसी तरीके से दिखाए गए तरीके से जो अपना आर्म होल राउंड का फैब्रिक है उसे यूं घुमाते हुए फ्रिल के ऊपर से स्टिच लगाएंगे। तो आप I hope आप समझ गए हो। कोई भी कंफ्यूजन है आप मुझे बेशक कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हो। एंड उसके बाद दोनों ही स्लीव्स की तरफ मैंने इस तरीके से फ्रिल्स को जो है अटैच कर लिया और अंदर की तरफ जो भी एक्स्ट्रा फैब्रिक है वो मैंने ट्रिम कर लिया। फ्रंट और बैक को मिला के इस तरीके से रखेंगे एंड सीधे साइड से ही 0.25 इंच का मार्जिन छोड़ते हुए ऊपर से नीचे तक स्टिच लगाएंगे दोनों साइड में ब्लाउज़ के। अब जो है हम नीचे पट्टी ऐड करेंगे, तो हमें पहले 2.5 इंच का स्टिच लगाना है, फिर हमें नीचे को फोल्ड करने के लिए हेमिंग के लिए पट्टी लगाना है। पट्टी को इस तरीके से थोड़ा सा एक्स्ट्रा छोड़ते हुए लगाएंगे एंड हाफ इंच जितना भी हमने आप, आपने सीम अलाउंस छोड़ा है उतना ही आप पूरे राउंड में पूरे ब्लाउज़ का जो वेस्ट लाइन है वहाँ पे आप स्टिच लगा लोगे इस तरीके से। अब इसको आप फोल्ड करके जैसे मैं यहाँ पे शो कर रही हूँ, आप इस तरीके से फोल्ड करोगे और ऊपर से ये जो नीचे वाला जो लाइन है ना, उसके ऊपर से एक टॉप स्टिच लगाओगे इस तरीके से। वेस्ट के पूरे पट्टी को आप इसी तरीके से फोल्ड करके स्टिच लगा दोगे। अब हमें डार्ट्स बनाने हैं, इसे हम अंदर की तरफ फोल्ड करके बाद में तुरपाई करेंगे, हेमिंग करेंगे, लेकिन उससे पहले जहाँ पे हमारा डार्ट्स का मेज़रमेंट है वहाँ पे हम यूँ फोल्ड करके पकड़ेंगे एंड जो भी आपने जितना भी रखा है डार्ट का जो मेज़रमेंट विड्थ, उसको आपको पकड़ के डार्ट लगा लेना है। दोनों ही डार्ट्स को आपको इस तरीके से कंप्लीट कर लेने हैं। हमें अब अपनी ब्लाउज़ की फिटिंग की स्टिच लगा लेनी है, ऊपर से नीचे तक यूँ हम स्टिच लगा लेंगे। दोनों साइड्स को स्टिच करने के बाद आप दो दो और एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा साइड साइड से स्टिच लगा लेना। तो फ्रेंड्स, ये रहा ब्लाउज़ का फाइनल लुक। उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा हो। फिटिंग बहुत अच्छी आई है, आप भी ज़रूर ट्राई करना, बहुत सिंपल है। एंड आप अपडेट्स के लिए मुझे जाके इंस्टाग्राम में ज्वाइन कर सकते हो, उसका हैंडल जो है मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी और वहाँ पे मैं फटाफट से नेक्स्ट वीडियो क्या आने वाला है वो पोस्ट करूँगी अब से। And like, share and subscribe तो ज़रूर कर लेना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।